आज हम बात करेंगे, हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे अक्षसूक्त का सार कैसे लिखा जाता है और इसका वर्णन कैसे किया जाता है, अक्षसूक्त में क्या बताया गया। तो सबसे पहले देखो, किसी का भी आ, सार लिखने के लिए उसकी थोड़ी भूमिका जानना जरूरी होता है कि इसमें क्या होता है। कि अगर आप एक पेज की भूमिका भी जान लेंगे तो पूरा सार लिख लेंगे। तो अगर चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चले चालू करते हैं, भूमिका पहले देख लेते हैं हम लोग, भूमिका क्या है। तो देखो ये भूमिका मैंने पहले से ही लिख रखा है। देखो ऊपर वहाँ ऋषि का नाम दिख रहा है, छंद दिख रहा है, कौन सा छंद है इसे ध्यान रखना, कितने मंत्र हैं, कितने मंत्र लगे हुए हैं, कमी मंत्र लगे होते हैं। देखो तो अक्षसूक्त के सार में मतलब अक्षसूक्त में क्या है। देखो अक्षसूक्त एक कितव कितव सूक्त के नाम से भी विख्यात है। देखो अक्षसूक्त जो है कितव सूक्त के नाम से विख्यात है। यह ऋग्वेद के उन सूक्तों में से है जिन्हें प्राय लौकिक सूक्तों की संज्ञा दी गई कि ये लौकिक सूक्त है। इसमें उन समय के सामान्य जनजीवन पर जनजीवन पर प्रभुत प्रकाश पड़ता है। प्रभुत्व सूक्त एक जुआरी, देखो प्रस्तुत सूक्त जो है ये जुआरी के आत्म प्रलाप है कि आत्म प्रलाप को कैसे पश्चाताप करता है जुआरी। तो जुआरी से आप समझ गए क्या होगा, जुआ के बारे में बताया गया था। इसमें बहुत काव्यात्मक रूप से जुए के प्रति जुआरी का अनायास आकर्षण अनायास आकर्षण उसके द्वारा संपत संपादित गृह विनाश, परिवार और समाज द्वारा उसकी गर्हणा और अंत में इस सब के फल स्वरूप इन सब के फल स्वरूप जुआरी के द्वारा हाथ के काम करने, काम खाने पीने का उपदेश दिया गया कि किस तरह वह फल प्राप्त करता है और किस तरह से वह पश्चाताप करता है। संपूर्ण वर्णन अत्यंत मार्मिक है और किसी भी उत्कृष्ट काव्य से किसी भी उत्कृष्ट काव्य से प्रतिस्पर्धा कर सकता है। जुआरी की दशा का यह सीजन और यथार्थ चित्रण मन पर एक अस्थायी भाव छोड़ जाता है। तो इसमें यही बताया गया कि यार जुआरी किस तरह से प्रलाप करता है, क्या करता है, क्या करता है, क्या बेच देता है अपना घर और सारा चीज किस तरह से प्रलाप करता है, फिर किस तरह से वो सही रास्ते पर आता है, इसी चीज का वर्णन किया है। तो, तो अक्षसूक्त के सार के बारे में हम देखें, अक्षसूक्त का जो सार है ना, अक्षसूक्त में देखो जो मंत्र है उसका मैंने बनाया है बाकायदा, तो आप यहाँ देख सकते हैं। इसमें बताया गया अक्षसूक्त में एक जुआरी का विस्तृत वर्णन किया गया है। कहा गया है कि पासे चपल है, क्रियाशील है, स्थिर नहीं रहते, वे मानो जागते रहते हैं, चाहे भाग्य सोता हो। वे जुआरी को उसी प्रकार आकृष्ट और आनंदित करते हैं जैसे किसी को भी प्रेरणादायक सोमपान। जो हारा हुआ जुआरी है वह पश्चाताप कर रहा है कि उसकी पत्नी कितनी स्नेहार्द और सहनशील थी, परंतु वह पासे के जाल में फंसा रहा जो केवल एक एक जीतने वाले के प्रति आसक्त करता है। यदि वह निर्दय होकर अपनी पत्नी को नहीं ठुकराता तो आज नहीं ठुकराता तो नहीं ठुकराता तो नहीं ठुकरा, यदि निर्दय पत्नी को नहीं ठुकराता तो आज उसकी यह दुर्दशा न होती। हारा हुआ जुआरी भिखारी बन जाता है, वह ऐसा भिखारी है जिसके किसी की सहान सहानुभूति नहीं होती। जमाता का सत्कार करने वाले, जमाता का सत्कार करने वाले सास भी उसकी घृणा करती है और पत्नी भी स्वयं उससे घृणा करने लगती है। उसे घर से आने से रोकती है। वह बूढ़े घोड़े के समान है जो बिकाऊ है पर जिसके मूल्य देने को कोई तैयार नहीं है। इस प्रकार जुआरी का कोई भोग दिखाने वाली <clears throat> नहीं, कोई भोग दिखाई नहीं देता जिससे औरों को सुख हो। जिस जुआरी को धन के प्रति अत्यंत बलिष्ठ पासा लोभी था, उसकी पत्नी का स्पर्श दूसरे जुआरी कर रहे हैं, क्योंकि वो उसको दांव पे लगा चुका होता है। पिता और माता भाई कहते हैं कि ये जो हम इसे नहीं जानते, इसे बांध के लिए। जब उसकी पत्नी को ले जाते हैं, लोग छू रहे होते हैं, तो उसके जो पिता होते हैं उनके बोलते हैं हम इसे नहीं जानते, ले जा सकते। जुआरी को जुआ खेलने से ऐसा व्यसन हो गया है कि वह अपने उससे विमुख होने के व्यवस्था का अनुभव करता है। एक बार वह पश्चाताप करने लगता है, बार बार वह जुआ छोड़ने के निश्चय करता है। जुआरी उसे मित्र हरा कर उसके घर तक छोड़ने आते हैं और फिर धूत स्थल को जाते हैं जाते हैं को जा, को जाते हैं। तब वह सोचता है कि मैं इसके साथ न जाऊं, परंतु विरक्त हो जाऊं, परंतु धूत पटल पर पासे के पड़ने का शब्द मानो उसके जब हाँ ऐसा ऐसा लगता है जैसे कोई काम इतना लत लग जाती है कि वो बार बार वहां चला जाता है। वो बिना खींचे बिना कुछ किए भी विचलित हो जाता है और वह चला जाने के लिए तैयार हो जाता है। यहाँ बहुत सुंदर उपमा से यह भाव स्पष्ट किया गया कि उसका व्यवस्था पूर्वक जाना एक स्वऋणी अवैध प्रेमिका के ऐसा लगता है कि वो कोई अवैध प्रेमिका से मिलने जा रहा है। सात स्थल पर जाने कैसा है। इस मंत्र से व्यसनी की मनस्थिति का वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है। किंतु जब जुआरी पुनः जुए से लिए गृह धूत गृह पर जाता है तो उसे संदेह होता है कि मैं जीतूंगा भी या नहीं। विवश के तेज फिर से उसकी मुख के प्रकट हो जाती है। जब वो जाता है खेलने तो ऐसा लगता है वो जीतेगा या नहीं, जैसे कि वह अपनी ओर से प्रति बच्चे जुआरी के लिए नई उचित चालें चलता है और उसकी आशा बढ़ती है, मानो पासे उसमें और अधिक खेलने की इच्छा उत्पन्न कर रहे हों। पासों को शक्ति बहुत बड़ी है। ये उस अंकुश के युक्त महावत से समान है जो हाथों वाले विशाल प्राणी को बहुत को अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी ले जा सकते हैं। ये पासे भी जीत कर धन के द्वारा पुतला भी तुल्य आनंद भी प्रदान करते हैं और हराकर मतभेद भी करते हैं। जिस प्रकार सूर्य निश्चित मार्ग से विचलित नहीं होता, उसी प्रकार इस प्रतापी पासों को समुद्र ही स्पष्ट मार्ग का ही अनुसरण करता है। कोई यह चाहे कि मैं उसे भय से उन्हें झुकाकर अपने पक्ष में कर लूं तो यह असंभव है। उसको राजा भी खेल के समय नमस्कार ही करता है। इस मंत्र में बहुत ही जो मंत्र होते हैं इसमें बहुत अच्छे ढंग से बताएं, काव्यात्मक अलंकृत ढंग से पासों का महत्व और उसकी अतुलित शक्ति बताई गई है। विद्वानों द्वारा इसमें एक साथ विरोधाभास रूपक अत्यंत प्रशंसा और विभाजना अलंकार माने गए हैं। अंगारक के शीतल होते हुए भी पराजित जुआरी के हृदय को पूर्णतया जला देता है। हरा हुआ जुआरी घर आकर घर में क्या दिखाए, मुंह क्या दिखाए, इसलिए वह इधर उधर घूमता रहता है। इसलिए पत्नी और माता दोनों वियोग में उत्पन्न करती है कि यह ऋण लेता रहता है पर उसे उतार नहीं पाता। जिस दिन भर जुआ खेलता रहता है और रात को भी फिर ऋण मांगने के लिए दूसरे लोगों के घर में चक्कर काटता रहता है, क्योंकि वे लोग जो रात को भी मिलेंगे दिन में वे अपने कार्य में व्यस्त रहते हैं। हारे हुए जुआरी जो की जो यह दशा हुई है कि उसकी पत्नी दूसरे के पति बनकर उसमें उसके घर में रह रही है और उसके घर सुंदर शुभ शोभित सुखपूर्ण है। वह उस उस स्थिति में उसे अत्यधिक उत्पन्न किया है। फिर भी वह जीतने की आशा में प्राप्त प्राप्त से पासे रूपी मैदान पर दौड़ दौड़ता है, किंतु निराश उसके हाथ लगती है। और जब रात को वह फिर अपने घर आने के साहस न न करके नीचे भूमि पर शीत से बचने के लिए कई लोगों के द्वारा जलाई गई आग के निकट पड़ा रहता है। यह जुआरी का उक्ति है। वह वह पासे रूपी देवों के प्रमुख को प्रमुख से सम्मुख अपनी स्थिति स्पष्ट करता है। उसी को यह वह नमस्कार करता है। वह बताता है कि मैं कभी धन को रोका नहीं जिसने पासे रूप नष्ट न हो, पासे रुष्ट न हो जाए। और जब मैं सत्य करता हूँ तो प्रतिज्ञा पूर्वक इन अंगुलियों अर्थात दोनों हाथों के जुए के हटा रहा है। पूर्वोक्त मंत्रों में वर्णित महति कष्टानुभूति के पश्चात जुआरी जिस प्रतिभा करता है, पासों से मत खेल, केवल खेती ही कर। बहुत मानता मानता हुआ तू उस धन के आनंदित हो। अरे जुआरी, वहाँ तेरी गवे, यहाँ तेरे पत्नी है। वह मुझे इस गतिशील स्वामी सर्वप्रेरक सविता ने विविध रूप से बताया है। अंत में जुआरी पासों के प्रार्थना करता है कि वे उससे मित्र हो जाए और उसे अपने जाल में फंसा कर नष्ट कर दे। अब वह अपना पूर्ण जीवन सुख, सुख सुधारना चाहिए, इसलिए वह द्वैत क्रीड़ा से पृथक होना चाहता है। स्वाभाविक है कि इस प्रकार के अच्छे देवता का उसके प्रति क्रोध और दीनहीनता का भावना शांत हो जाएगी। अब तो कोई दूसरा उसके समान दुखी होकर शिक्षा ग्रहण करने के लिए वह भ्रूवर्ण पासों के संबंध में फंसेगा। इस सूक्त में ऋषि मधुछंदा है और देवता अच्छ अच्छा और सभी मंत्रों में त्रिष्टु छंद का प्रयोग किया गया। तो देखो जो अक्ष सूक्त है इसमें यही सारी चीजें बताएंगे, जुआरी का वर्णन किया गया है। तो आप ध्यान से अगर लिखते हैं, ये मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि जिससे आपको भी समझ आ जाए, मुझे भी समझ आ जाए। Thank you, thank you so much.